हम सैल पुत्री माता की तुम्हे कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम सैल पुत्री माता की तुम्हे कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार नो रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार परवत राज हिमालय के घर लेके जन्म ये आई सिला की पुत्री होने से ये सैल पुत्री कहलाई ताए हाथ में लिये हुए है मास्यू का तिरसूल बाए भुजा में माता की सजता है कमल का फूल विसभ वाहन है माता का बड़ा निराला है रतन जडित है मुकुटशी से और गले में माला है शैल पुत्री माता का जो भक्त भिध्यान लगाए वैवाहिक जीवन उसका तो खुसियों से भर जाए पहला रूप ये मादुरगा का सभी बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नौ राते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाती है नोडातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नोडातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नोडातों का आता है जब जब पावंत्यों हार पहले नोडाते में इन्हें ही पूजता है संसार सैल पुत्री की पूजा जो मन से करते हैं अनधन के भंडार सदा भगतों के भरते हैं होते हैं मजबूत इरादे जिनके नेक विचार ठोस सिला की तरहा ही होता उनका आधार स्योकी प्रिया है माता और शक्ति का है ये रूप नोडुर गा में हैं पहला मासैल पुत्री रूप किस्मत वाले होते हैं जो इनको ध्याते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार पूर्व जन्म का नाम तो इनका माता सती कहलायां राजा दक्ष की थी पुत्री भोले संग्व्याह रचाया एक बार रिसिमुनियों ने मिल करके यग्य किया राजा दक्ष को भी रिसियों ने यग्य में बुला लिया राजा दक्ष का किया सभी रिसिमुनियों ने सम्मान लेकिन श्यू संभू ने दिया ना उनकी ओर कोई ध्यान सोचा दक्षिन मैं तो हूँ संकर के फिता समान लेकिन श्यू ने मुझे देख कर किया नहीं प्रैनाओं राजा दक्ष इस बात को मन से भुला न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार एक बार फिर राजा दक्ष ने महायक्य करवाया भेजनी मंत्रण सभी देवतावों को है बुलवाया लेकिन राजा दक्ष के मन मेशु के लिए है द्वेश सती और स्यू संभू को कोई भेजाना संदेश माता सती को पता लगा तो स्यू से लगी है कहने महायक्य का आयो जन मेरे पिता लग करने बोले स्यू संभू के हमें वहाना बुलवाया है लाजा दक्ष की और से ने उताना कोई आया है बिना बुलाए मेहमान हम नहीं बनना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नौराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाएं पार लेकिन सतीन यग्य में जाने की लिए था सोचाना के वहां पे जाने पर होगा अपमार ले आग्या वोश्यू संकर की यग्य में आई हैं खुद उनकी बहनों ने ही फिर हसी उडाई है लेकिन देख सती को उनकी माने गले लगाया फिर तो सतीन यग्य भूमी को देखना है चाहा सब देवों के लिए बना था बैठन का अस्थान राजा दक्षिन शू संभू का नहीं रखा पर ध्यान ना ही अपनी पुत्री से वो नजर मिलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नोराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार माता सतीना सहपाईशू संभू का अपमान बोली पिता से भूगत ना होगा आपको अब परिनाम सभी देवता आपने तो है यग्य में बुलवाए चू संकर को भूल गए क्यूं याद नहीं आए हुआ यग्य आरंब ये लेकिन पूरा ना हो पाए करो यतन हे पिता सिरी तुम जितने भी चाहे हवन कुंड में माता सतीने कर लिया आत्म दाह देख सभी घबराए है अब जाने होगा क्या कौन से लीला जाने भोले नाथ दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नौराते में इनके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नो रातों का तुहार भग्रतों को लगाए पार पता लगा जो भोले को वो क्रोध में भरके आए जलती हुई सती को है हाथों में लिया उठाए तीसरा नेत्र भी खुल गया वो लगे है टांडों करने थर थर लगे कापने सब तों लगे कोप से डरने ब्रम्हा जीने की विंती विश्नुजी से है आन आप निकाले विश्नुजी इसका कोई समधान अपना सुधर सन विश्नुजी ने दिया है फिर तो छोड़ जलती हुई सती के अंग तो विखरे चारोर भोले लेकिन सांत अभी भी ना हो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भग्रतों को लगाए पार वीर भत्र को भोले ने अपनी शक्ती से बनाया भत्र काली रूप सती के क्रोधि से है ये आया करने लगे संघार वो दोनों सामन जो आए शूका जो अपमान करे वो कैसे बच पाए वीर भत्र और काली ने हैं बदला सब से लिया राजा दक्ष का सीस काट कर धड़ से अलग किया ब्रह्मा जी फिर भोले से ये करने लग विंती माफ करो है भोले तक्ष ने कर दी है गलती भोले तो भोले है आखिर माने ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इसके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार राजा दक्ष को भोले ने फिर दे दिया जीवन दान भोले के चरनों में फिर तो दक्ष गिरे है आन अस्व में घ्यग भी तो है फिर पूरा करवाया है लेकिन अपनी सती को भी भोले ने गवाया है कहने लगी है सती मैं अगले जन्म में मिल जाऊंगी परवत राज हिमाले की जब पुत्री बनाऊंगी फिर तो हिमाले की पुत्री मा बन कर है आई शैल पुत्री इसी जनम में है वो कहलाई इसलिए तो पहले इनके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार माता के सब रूप यूं तो भाते हैं भगतों को प्रथम दिन जिस रूप की पूजा नौराते में हो शैल पुत्री उसी रूप को भगतों कहा जाए माता अपनी कृपा भी भगतों पे हैं बरसाए हंस राज रिलहन के लिए भी आज घड़ी सुभ आई शैल पुत्री मा की महिमा डियस पाल ने गाई मात शार दे की किर्पा हुई मुझ पे बड़ी अपार महिमा वर्डन कर पाया ये फौजी सुरेस कुमार कथा को सुनने वाले सब उत्तम फल पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में मा के रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार